हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूँ कि इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे कि SSC selection post phase nine का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट कब आएगा, क्योंकि अभी मई का आखिरी समय आ चुका है, यानी आखिरी कुछ दिन बचे हुए हैं, लेकिन अभी तक SSC selection post phase nine का अभी तक रिज़ल्ट घोषित नहीं किया गया। तो इसके लिए मैंने अभी एसएससी के ऑफिशियल साइट पर लॉगिन किया हुआ है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखिए आखिरी अपडेट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। ये जो है आखिरी अपडेट वो है stenographer grade C and D examination 2019 declaration of final result. ये जो है स्टेनोग्राफर का जो फाइनल रिजल्ट घोषित हुआ है इससे संबंधित है। इसके बाद आज ही के डेट में इंपॉर्टेंट नोटिस सिलेक्शन पोस्ट ये लद्दाख के लिए है, जो अभी नया निकला उसके लिए है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट नोटिस फेज़ टेन ये चौबीस मई का है, ठीक है। तो ये फेज़ टेन का बता रहा है। SSC selection post phase nine का जो एग्ज़ाम हुआ है अभी तक इसके बारे में कोई अभी ऑफिशियल अपडेट नहीं है, लेकिन जहाँ तक यहाँ पे देखने पे लग रहा है कि लगातार एसएससी रिजल्ट डिक्लेयर कर रहा है, जैसे कि आज के डेट में stenographer grade C and D का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो इस हिसाब से हम लोग कह सकते हैं कि SSC selection post phase nine का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका रिज़ल्ट अगले पंद्रह दिन के अंदर कभी भी घोषित हो सकता है, अगले पंद्रह दिनों के अंदर कभी भी घोषित हो सकता है। तो जैसे इसके बारे में कोई ऑफिशियल अपडेट आता है मैं आपको अपने चैनल पे ज़रूर बता दूंगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले देश भर के जितने भी सारे एग्जाम्स हों या लेटेस्ट अपडेट हों उसकी जानकारी आपको मिल सके, ठीक है। और साथ ही साथ मैं बता दूं कि कल मैंने वीडियो बना करके बताया था कि SSC selection post phase ten का एक नया वैकेंसी निकला हुआ है। अगर आप इच्छुक हैं तो आप उस वैकेंसी को भर सकते हैं इसी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा करके, ठीक है। तो यहीं पे अपने इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। जैसे रिजल्ट आता है मैं जानकारी दे दूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।